Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. क्या हाल है जी आप लोगों के? सुपर डुपर मौज मस्ती चल रही है कि नहीं ये बता दो सबसे पहले तो। मौज मस्ती के साथ पढ़ते हैं अपन, यहाँ पे कोई टेंशन लेने का नहीं। आज हम पढ़ रहे हैं भाई अपना सेकंड चैप्टर शुरू कर रहे हैं भाई, 2.1 exercise. First chapter already complete हो चुका है, जिसने नहीं देखा जाके देख सकता है। चिल मार के कम एकदम पढ़ते हैं और सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लेते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं भाई एक्सरसाइज 2.1 और इसका पहला क्वेश्चन, चैप्टर का नाम है होल नंबर्स और बहुत ही आसान होते हैं होल नंबर्स। बस इतना याद रखना कि होल नंबर जीरो से शुरू होते हैं और नेचुरल नंबर वन से शुरू होते हैं। बस इतना फंडा है पूरे चैप्टर में दादा, और कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो चलो अपन अपन पढ़ने जा रहे हैं वही question number one. Question number one बोल रहा है write the next three natural numbers after 10999। तो 10999 के बाद कौन से तीन नेचुरल नंबर आते हैं? और मेरे भाई अगर सवाल में ये पूछा होता कि अगले होल नंबर कौन से आते हैं तब भी आंसर सेम ही रहता, क्योंकि होल नंबर और नेचुरल नंबर का फर्क तो मैंने आपको समझा दिया, बाकी तो सब सेम ही रहता है। तो अब देखो अगले तीन नेचुरल नंबर आएंगे 10999 के बाद, सिंपली आपको बस वन वन ऐड करते चले जाना है। कैसे करोगे देखो, यहां पे मैंने वन ऐड करा, देखो नाइन प्लस वन कितना होता है, टेन होता है। जीरो यहाँ लिखा, कैरी आ गई, फिर नाइन प्लस वन टेन, फिर एक कैरी, फिर नाइन प्लस वन टेन, फिर एक कैरी। अब कोई कैरी नहीं है, वन और जीरो कितना होता है, वन और वन, तो आंसर क्या हो गया, वन वन जीरो जीरो जीरो। इसमें भी वन ऐड करोगे तो one one zero zero one, इसमें भी वन ऐड करोगे तो वन वन जीरो जीरो टू। बस सिंपली वन ऐड करते जाना है। जब भी आपसे क्वेश्चन में बोले नेक्स्ट थ्री या फिर सक्सेसर तो वन ऐड कर देना। Is that simple भाई, इसमें क्या समझाने का, फटफट समझ आने का। चलो जी अब अपन देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू, बहुत आसान है जी ये भी। क्या करना है, write three whole numbers occurring just before one triple zero. Question पहले वाला ही है बट इस बार पीछे के पूछ लिए, आगे के नहीं पूछे, पीछे के पूछ लिए। कौन से? पीछे के। तो बस पीछे के पूछ लिए तो वन वन माइनस करने का ना भाई, क्या मुश्किल है। अभी अपन ने ऐड करा था वन, अब अपन क्या करेंगे, माइनस कर देंगे वन। तो सेम क्वेश्चन में अपन यहाँ पे माइनस वन कर देते हैं, तो वन में से वन गया, जीरो आ गया, जीरो तो अब तो बाकी सब तो एज इट इज लिख देना। तो आंसर क्या हो गया, टेन थाउजेंड। इसमें से भी एक माइनस कर दो तो फिर से माइनस वन कर दो, तो अब कैरी लेके करना पड़ेगा, याद रखना कैरी लेके, तो आंसर ये आएगा। आप कर सकते हो भाई, एडिशन सब्ट्रैक्शन तो आता ही है ना मेरे भाई, इतना तो आता है ना भाई। चलो शाबाश, चलो यहाँ पे भी वन ऐड कर देना। चलो आप फटाफट करेंगे, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, what which is the smallest whole number. अरे ये तो हमने पहले ही बता दिया था। देखो होल नंबर शुरू होते हैं जीरो से और नेचुरल नंबर शुरू होते हैं कहां से, नेचुरल नंबर शुरू होते हैं वन से। इतना डिफरेंस है तो इसका सबसे छोटा नंबर कौन सा हो गया जी, जीरो हो गया। और नेचुरल नंबर का सबसे छोटा नंबर कौन सा हो गया, वन हो गया। बहुत आसान है राइट, शाबाश, द चक दे द फटे। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा जुकाम हो गया है, थोड़ा सा समझ जागरो। चलो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। अब ये भी बहुत आसान है।
कितने होल नंबर्स आएंगे बत्तीस और तिरपन। भैया हिंदी में क्यों बोल रहे हो, इंग्लिश में बोलो। अरे कोई नहीं, देखो 32 एंड 53 के बीच में कितने नंबर आएंगे बस इतना बताना है। तो इसके लिए या तो आप क्या करो, 32 के बाद काउंटिंग लिखना शुरू कर दो, 33, 34, 35, 36, 37, इस तरीके से, और उन सारे नंबर्स को लिख दो। एक तरीका है और बहुत आसान है, बट अगर आप चाहते हो थोड़ा और फास्ट करना तो क्या करो, देखो मैं आपको बताता हूँ कि आप 53 में से बस 32 को माइनस कर दो एंड जब आपका आंसर आएगा वो बिल्कुल राइट आंसर होगा। जैसे 3 में से 3 माइनस टू कितना होता है, 1 होता है, और 5 माइनस थ्री कितना होता है, 2 होता है। तो 21 इज द राइट आंसर, और आप गिनोगे तो 21 आंसर्स आपके आ जाएंगे। इन दोनों के बीच में इतना ही डिफरेंस होता है और इन दोनों के बीच में उतने ही वर्ड्स आते हैं। ठीक है जी, शाबाश, तो चक दे फटे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो तो क्वेश्चन क्या है अपना, 244। अरे हाँ, एक बात बताना भूल गया, जब भी यहाँ पे हम सब्ट्रैक्ट करते हैं ना तो उसमें से एक और कम कर देते हैं, यानी कि आंसर 20 आएगा। क्यों? क्योंकि हमने 53 और 32 दोनों को काउंट कर लिया, बट हमें एक को तो एक्सक्लूड करना पड़ेगा ना, समझ गए? तो इसीलिए बस 21 में से एक माइनस कर दोगे 20, तो 20 आएंगे। अब आप चाहे तो उनको गिन के देख लेना, ये सब 20 होंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सक्सेसर। मैंने आपको पहले भी बताया था, सक्सेसर मतलब होता है सिंपली प्लस वन प्लस वन करके ऐड कर दो और आंसर आगे सक्सेसर झटपट। तो सक्सेसर ऑफ 2400070 क्या हो गया, प्लस वन करो एंड सिंपल जीरो में वन ऐड होता है तो कितना हो जाता है, बस वन हो जाता है। सिमिलरली इन सब में वन वन ऐड कर दोगे, झटपट झटपट आंसर आता चला जाएगा। तो यहाँ पे देखो one double zero one double nine का क्या होगा, one double zero two double zero. उस सिमिलरली नंबर कितना भी बड़ा दे दो, आपको तो बस वन ही ऐड करना है ना, तो टेंशन लेने का नहीं। अगर आप टू में वन ऐड करना जानते हो, ट्वेंटी वन में ऐड करना जानते हो, टू वन वन में ऐड करना जानते हो वन, तो कितना भी बड़ा आपको नंबर दे दूं तुम कर लोगे, भरोसा है मुझे तुम पे, ठीक है। तो बस इतना सिंपल था ये क्वेश्चन। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो, और ये लास्ट क्वेश्चन है, खत्म एक्सरसाइज, मतलब झटपट एक्सरसाइज हो जाती है अपनी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, बस ये बताना कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। मतलब और आसान क्वेश्चन हो सकता था इससे, कोई सोचो कोई और बिल्कुल लल्लू पल्लू क्वेश्चन ले आते हैं बिल्कुल। 530 और 503 में कौन सा बड़ा है? ऑफ कोर्स 530 बड़ा है जी। 370, अब देखो काउंटिंग भी तुम्हें नहीं आती तो मैं बताऊँ क्या बताऊँ, सिंपल सी बात है। 530 और 503 में कौन सा बड़ा है? ऑफ कोर्स देखो पहला टर्म अगर कॉमन है तो उसको दोनों में से हटा दो। अगर तुम्हें नहीं आता मैं तुम्हें बता रहा हूँ, वैसे तो ये अति ईजी क्वेश्चन है, मैं गारंटी ले रहा हूँ तुम सबको आता होगा, स्टिल मैं समझा रहा हूँ कुछ महारथियों के लिए। तो देखो तो यहाँ पे क्या है, पहला वर्ड कॉमन है, दोनों में से हटा दो। अब जो वर्ड बचे काउंट करो, थर्टी बड़ा होता है कि थ्री बड़ा होता है? भैया थर्टी बड़ा होता है, तो बस इतना ही तो करने का था, क्या मुश्किल था। चल सेम पहला वर्ड कॉमन है तो सेवेंटी बड़ा होता है कि सेवन बड़ा होता है? भैया सेवेंटी बड़ा होता है, शाबाश चाक दे फटे। उसके बाद यहाँ पे भी देखो, यहाँ तो पहला ही वर्ड चेक कर लो, नाइन बड़ा होता है फाइव से, तो ऑफकोर्स यही बड़ा होगा, आगे की चेक करने की जरूरत ही नहीं है। बट इतना ध्यान रखना कि कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आता है जैसे नाइन एट टू वन और फाइव टू वन, टू वन। अब इनमें से कौन सा बड़ा है? आपने दिमाग लगाया, भैया भैया ने बोला था पहला नंबर चेक करो नाइन, और इधर भी चेक करो फाइव, नाइन बड़ा होता है तो ये बट हो जाएगा गलत। क्यों? क्योंकि ये भी तो चेक करो ये कितने डिजिट हैं, ये एक दो तीन चार डिजिट हैं, ये एक दो तीन चार पाँच डिजिट हैं। तो डिजिट पहले चेक करने हैं, जहाँ पे पाँच डिजिट हैं, जहाँ ज़्यादा डिजिट हैं वही आंसर बड़ा होगा। डिजिट चेक करने, अगर डिजिट दोनों के बराबर हैं तब आप चेक करोगे कि पहला लेटर किसका बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप सेम चीज़ कर सकते हो और देख सकते हो कौन सा बड़ा होगा, ठीक है। क्या करना है, one two three four five six seven eight, eight इधर है, one two three four five six seven और सेवन इधर है। तो अब आपको वैसी सेम चीज़ आ गई, इधर नाइन है और इधर वन है, तो ये मत सोचने लग जाना कि इधर वाला बड़ा होगा, ये बड़ा होगा भाई साहब, क्योंकि यहाँ डिजिट ज़्यादा है, समझ गए। चलो अब बट ट्रू फॉल्स हैं तो झटपट झटपट ट्रू फॉल्स भी कर लेंगे। थोड़ी सी स्क्रीन साफ कर दें ताकि सब कुछ आसानी से हम कर पाएँ। ट्रू फॉल्स तो वैसे भी बहुत आसान होते हैं, फ्री के मार्क्स होते हैं, इनको तो छोड़ने का ही नहीं। तो पहला क्वेश्चन है, zero is the smallest natural number. क्या जीरो एक नेचुरल नंबर है? जीरो, पहली बात तो याद रखना, नेचुरल नंबर हमेशा वन से शुरू होते हैं, होल नंबर हमेशा जीरो से शुरू होते हैं। तो जीरो तो नेचुरल नंबर कभी था ही नहीं, तो ये हो गया फॉल्स। 400 is the predecessor of 399। 399 number का प्रेडिसेसर मतलब उसमें से एक कम कर दो, उससे पहले 400 तो बाद बाद में आता है ना, 400 तो तब आएगा जब आप उसमें वन ऐड करोगे। तो भैया ये भी हो जाएगा आपका false. Zero is the smallest whole number. अब इस बार सही है क्योंकि जीरो होल नंबर जीरो से शुरू होते हैं, तो इसीलिए जीरो क्या हो जाएगा, स्मॉलेस्ट होल नंबर हो जाएगा। 600 is the successor of 599। इस बार क्या पूछ रहा है, सक्सेसर यानी कि एक ज्यादा, तो 599 में एक ऐड करोगे तो 600 आ जाएगा, 600 आ जाएगा। Hence this is the right answer, true. एक करोड़ रुपए जीत गए आप। Next, all natural numbers are whole numbers. क्या सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर होते हैं? ध्यान से देखना, होल नंबर्स मैंने बोला वन से शुरू होते हैं, सॉरी नेचुरल नंबर वन से शुरू होते हैं और होल नंबर जीरो से शुरू होते हैं। तो अगर एक ऐसे मन से कुछ इमेज टाइप बना ले कि ये है जीरो और ये इनफाइनाइट मतलब आगे नंबर जा रहे हैं, तो यहाँ से पूरा यहाँ तक ये क्या है, होल नंबर्स हैं, राइट। और फिर यहाँ पे कहीं आएगा वन, और यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, नेचुरल नंबर है। अब जरा क्वेश्चन को ध्यान से देखो, all natural numbers are whole number, तो सारे ही नेचुरल नंबर ध्यान से देखो होल नंबर के अंदर ही आ रहे हैं, तो इसीलिए ये ट्रू हो जाएगा। बट इसका उल्टा कि सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं, क्या सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं? नहीं। तो वन से जो पहले ये वाला एरिया है ना, ये सारे वो नंबर हैं जो नेचुरल नंबर नहीं है, बट होल नंबर है ना, तो अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। I hope अब स्क्रीन साफ कर देते हैं, ज़्यादा गिचपिच हो गई है, और I hope आपको आंसर तो आ ही गया होगा। चलो ठीक है, तो ये फॉल्स हो जाएगा और ये ट्रू हो जाएगा। The predecessor of a two digit number is never a single digit number. किसी भी दो डिजिट नंबर का 99, 29, 10 का प्रेडिसेसर, मतलब जिससे एक कम किया जाए तो क्या कोई सिंगल डिजिट नंबर नहीं आता कभी? भाई जरा 10 में से एक डिजिट कम करके देखो, 9 आ जाता है, तो इसीलिए ये हो गया फॉल्स। ऐसा हमेशा नहीं होता, ठीक है। One is the smallest whole number, one smallest whole number है जी नहीं, फॉल्स। वन तो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर है, है ना, समझ में आया? होल नंबर सबसे छोटा जीरो है। वन का नेचुरल नंबर वन का कोई प्रेडिसेसर नहीं होता, बिल्कुल सच बात है। क्यों? क्योंकि नेचुरल नंबर शुरू ही होते हैं वन से। होल नंबर वन का कोई प्रेडिसेसर नहीं होता, क्यों नहीं होता? जीरो होता है भाई, क्यों नहीं होता? जीरो होता है कि नहीं? तो बहुत आसान है। चलो, the whole number thirteen lies between ग्यारह एंड बारह, तो ग्यारह और बारह के बीच में क्या लाई करता है? साढ़े ग्यारह, इलेवन पॉइंट फाइव, थर्टीन तो बाहर चला गया ना, तो उसके बीच में कैसे लाई कर जाएगा? ये रॉन्ग हो गया। <coughs> एक्सक्यूज मी, मेरी थोड़ी सी तबीयत खराब है, I hope you can bear with me. The whole number zero has no predecessor. Whole number जो होता है जीरो, उसका कोई प्रेडिसेसर नहीं है, सच बात है भाई, जीरो से छोटा और क्या ही जाएगा। और वैसी बात भी हम होल नंबर की बात कर रहे हैं तो होल नंबर तो शुरू ही जीरो से होते हैं, सबसे छोटा। एंड लास्ट में आ जाता है the successor of a two digit number is always a two digit number. क्या दो डिजिट नंबर के सक्सेसर हमेशा दो डिजिट नंबर होते हैं? अरे यार बुद्धि लगाओ, 99 को पकड़ो, 99 में 1 ऐड करो तो क्या आ जाता है? 100 आ जाता है ना, चूंकि 3 डिजिट है, तो इसीलिए ये भी क्या हो गया, फॉल्स हो गया। आई होप मैंने आपको पूरी एक्सरसाइज समझा दी है एकदम तसल्ली से। आपको कैसे समझ में आई है ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे झटपट, और वीडियो लाइक कर देंगे अगर अच्छी लगी हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, तो टेक केयर एंड मौज मस्ती करते रहिए। Bye bye.